Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हमारा जो चैप्टर रहेगा वो रहेगा राजस्थान के लोक देवता। तो बिल्कुल Syllabus के अकॉर्डिंग हम लोग चल रहे हैं, तो यहाँ हम बिल्कुल इसी तरीके से पढ़ते हुए चलेंगे। कुछ भी मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा नहीं करवाऊंगी जो कि आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाने वाला। तो बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को हर चीज जो है वो याद रखनी जरूरी है। तो देखिए, राजस्थान के लोक देवता के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो ऐसे महापुरुष, ऐसे महान जो स्त्रियां जो कि मानव रूप में जन्म लेकर अपने असाधारण कार्यों से दैविक अंश के प्रतीक के रूप में जो स्थानीय जनता में स्वीकार लिए जाते हैं, तो उन्हें लोक देवता या लोक देवियां हम कहते हैं। ठीक है। और तेरहवीं सदी में जब राजस्थान में इस्लाम का प्रवेश हुआ था, तुर्कों का आक्रमण हुआ था, तो उस समय राजस्थान के जनजीवन में प्रभाव दिखाई देता है इस्लामी संस्कृति का। तो यहाँ पर रूढ़िवादिता जो है वह आ जाती है, तो इस्लामी संस्कृति का प्रभाव जो है वो यहाँ दिखाई देता है। तो इसी समय जो है राजस्थान में कुछ ऐसे महान व्यक्तियों ने जन्म लिया जिन्होंने अपने आचरण से समाज को एक नई राह दिखाई। तो इन्हीं को जो जनता थी, जो जन लोग थे, उन्होंने इन्हें लोक देवता या लोक संत का दर्जा दिया। तो इसी तरीके से हम इनको पढ़ते हैं, जिन्होंने अपने विचारों से, अपने प्रभाव से लोगों के जीवन में इस तरीके से भावना जो है वो जगाई है और इनके महान कार्यों के कारण ही समाज को एक नई राह दिखाई दी। तो अब देखिए, राजस्थान के लोक देवता में सबसे पहले हम पढ़ते हैं पंचपीर के बारे में, क्योंकि पंचपीर के बारे में कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इनमें से राजस्थान के जो प्रमुख संत हैं या लोक देवता हैं तो इनमें से कौन से नहीं हैं। ठीक है। तो अब देखिए, मैंने इसकी एक ट्रिक बनाई है जो कि हमेशा आपको मैं बताती भी रहती हूँ। और यहाँ आप देखिए, राम को पहाड़ में, तो यहाँ इस लाइन से आपके सभी जो लोक देवता हैं वो आ जाते हैं पंचपीर में। राम से क्या बनेगा? रामदेव जी। गो से बनेगा गोगा जी, और पहाड़ में पा से बनता है पाबू जी, और हाड़ से बनता है हड़बू जी। ठीक है। इसके अलावा पांचवे हैं मेहा जी मांगलिया, जो कि मैं से बनते हैं। तो इस तरीके से लाइन होती कि राम गो पहाड़ पर, लेकिन जो है मेहा जी मांगलिया नहीं आ पाते इसमें, इसलिए मैंने यहाँ पर मैं वर्ड का यूज कर दिया है। तो याद कर रखिएगा, दो तीन बार बोलिएगा इसको, राम गो पहाड़ में। ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद हो जाएगा। अब देखिए, मेहा जी मांगलिया जो हैं, इनका नाम जो है मेहा जी था, लेकिन इनका नाम जो है इनके साथ मांगलिया शब्द क्यों लगा? क्योंकि ये तो खुद एक क्षत्रिय परिवार में इनका जन्म हुआ था, लेकिन इनका पालन पोषण जो है वो कहाँ होता है? इनके ननिहाल में होता है। तो ननिहाल में मांगलिया गोत्र में इनका पालन पोषण होता है, इसीलिए मेहा जी मांगलिया इस नाम से ये जाने जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो हमारे पंचपीर हैं रामदेव जी, तो उनके बारे में हम पढ़ते हैं। तो देखिए रामदेव जी जो हैं वो राजस्थान के तो लोक देवता हैं, लेकिन इनकी पूजा जो है राजस्थान के अलावा गुजरात और भी अन्य राज्यों में जो है इनकी पूजा होती है। और ये चौदहवीं सदी के एक ऐसे शासक थे जिनके पास जो है वो बहुत सारी चमत्कारी शक्तियां थी, ऐसा लोग जो है वो मानते हैं। और भारत में कई समाज जो हैं इन्हें इष्ट देव के रूप में पूजते हैं, राजस्थान में नहीं भारत में भी, ठीक है। तो बाबा जो रामदेव जो थे ये हिंदुओं के अलावा जो है वो मुसलमानों के आराध्य भी कहे जाते हैं। और इनका जो मेला लगता है वह सांप्रदायिक सद्भाव जो है विशेषता रहती है इस मेले की। हाँ, हिंदू मुस्लिम जो है वो दोनों ही आते हैं। तो इनके पास जो है वो इतनी चमत्कारी शक्तियां थी, ऐसा बताते हैं कि दूर दूर तक इनके चमत्कारों की कहानी जो है वो कही जाती है। ऐसे बोलते हैं कि मक्का से पांच पीर जो हैं रामदेव की शक्तियों का परीक्षण करने भी आए थे। तो रामदेव जी जो हैं इन्होंने इनका welcome किया था। तो उन पीरों को रामदेव जी ने क्या किया, भोजन करने के लिए उन्हें कहा। तो वो पीर जो है वो क्या कहने लगे, वो कहने लगे कि हम तो अपने खुद के बर्तनों में ही भोजन करते हैं और जो कि यहाँ है ही नहीं, हम लोग तो मक्का से आए हैं, तो वो बर्तन वहाँ हमें मक्का में ही छोड़कर आए हैं। तो इस पर जो रामदेव जी थे वो थोड़ा सा मुस्कुराते हैं और उनसे कहते हैं कि देखिए आपके बर्तन जो है वो आ रहे हैं। और जब पीरों ने देखा तो उनके बर्तन जो है वो मक्का से उड़ते हुए आ रहे थे। तो इस तरीके की जो कहानियां हैं वो लोग जो है वो बताते हैं कि रामदेव जी जो हैं इनके पास बहुत ज्यादा जो है शक्तियां रही थी और इनकी शक्तियों से प्रभावित होकर ही जो पांचों पीर थे वो यहीं आकर रहने लगे थे रामदेव जी के साथ, ठीक है। और देखिए रामदेव जी के बारे में एक बहुत बड़ी विशेषता ये भी थी कि वो मनुष्यों में बिल्कुल मतलब समानता रखते थे, कभी उनमें भेदभाव नहीं रखते थे, चाहे वो उच्च हो, निम्न हो, अमीर हो, गरीब हो, तो हमेशा जो है वो मदद के लिए तैयार रहते थे। तो इस तरीके के थे रामदेव जी। अब देखिए इनका जन्म जो है कहाँ होता है, बाड़मेर के शिव तहसील के उड़ काश्मीर गांव में होता है। तो नाम पूछा जा सकता है गांव का कि किस गांव में रामदेव जी का जन्म हुआ था, तो वह बाड़मेर के उड़ काश्मीर गांव में हुआ था। और इनका जन्म 1405 को होता है और ये जीवित समाधि लेते हैं चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में, ठीक है। इन्होंने समाधि जो है वह जीवित ली थी।
भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को जो है इनका विशाल मेले का आयोजन किया जाता है। तो ये जो है, ये लाइन जो है कि भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को इनका बहुत बड़ा मेला लगता है, जिसमें हिंदू मुसलमान जो है वो सभी शामिल होते हैं, दोनों ही इनको बहुत पूजनीय मानते हैं। ठीक है, तो याद रखना है भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को विशाल मेले का आयोजन होता है रामदेव जी के लिए। और माता जो है इनकी थी मेड़ा दे, पिता का नाम है अजमाल दे। हिंदू जो हैं इन्हें कृष्ण का अवतार मानते हैं और वहीं मुस्लिम इन्हें क्या मानते हैं? मुस्लिम इन्हें राम सा पीर के रूप में मानते हैं। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि किस लोक देवता को श्री कृष्ण के अवतार के रूप में माना जाता है, तो वह आप क्या बताएँगे? वहाँ बताएँगे आप रामदेव जी। ठीक है, रामदेव जी की पूजा जो है वो हिंदू भी कर रहे हैं और मुसलमान भी कर रहे हैं। इसी से पता लग जा रहा है कि सांप्रदायिक सद्भाव के लिए जाने जाते हैं ये लोक देवता रामदेव जी। गाँव में देखिए वृक्ष जो होता है ना, पेड़, उसके नीचे ऊँचे चबूतरे पर रामदेव जी के जो पैर होते हैं, यानी कि जो पैरों के जो चिन्ह होते हैं, पगलिए जिनको कहते हैं, वो वहाँ पर स्थापित किए जाते हैं और उन्हीं की जो है वो पूजा की जाती है, जिन्हें हम गाँव में क्या कहते हैं, थान कहते हैं। गुरु का नाम इनका था बालीनाथ। तो याद रखना है रामदेव जी जो हैं, जिनके गुरु का नाम क्या था, बालीनाथ था। इनकी पत्नी थी नेतल दे। तो इनका विवाह जो है वह अमरकोट के दलेल सिंह सोड़ा की पुत्री नेतल दे के साथ जो है वह हुआ था। रामदेव जी के मंदिर को क्या कहते हैं, देवरा। तो देखिए अपनी जो इनकी भतीजी थी, इनको इन्होंने पोकरण जो है वो दहेज में दे दिया था और उसके बाद इन्होंने रामदेवरा जो गाँव है वो बसाया था। और वहीं इनके मंदिर को क्या कहते हैं, देवरा कहते हैं। ध्वजा को नेजा कहा जाता है और रात्रि जागरण जो है जिसे कहते हैं जम्मा। रामदेव जी के जो पगल्ये हैं, चरण चिन्ह, जिन्हें थान कहा जाता है, तो इनको पूजा जाता है। वहीं रामदेव जी ने जो जितने चमत्कार दिखाए थे, इन चमत्कारों को पर्चे कहा जाता है। इनके द्वारा कामणिया पंथ जो है वह चलाया गया था और महिलाएँ जो हैं वो तेरह ताली नृत्य करती हैं और साथ में जो पुरुष होते हैं वो मंजीरा बजाते हैं, तानपुरा बजाते हैं और चौतारा जो वाद्य यंत्र है वो बजाते हैं। तो ये जो नाचती हैं, ये जो डांस करती हैं, ये तेरह मंजीरे जो है वो बांधकर करती हैं और साथ में ये डांस जो होता है वो कैसे होता है, तेरह ताली बैठकर किया जाने वाला डांस होता है। ठीक है, तो रामदेव जी वीर थे, इसके साथ साथ समाज सुधारक भी रहे। इन्होंने जाति प्रथा, मूर्ति पूजा और तीर्थ यात्रा इसका भी विरोध किया था। रामदेव जी ने भैरव नामक राक्षस का वध किया था। तो यहाँ पर देखिए अपने बचपन में जब इन्होंने पोकरण क्षेत्र जो है वो मल्लीनाथ जी से प्राप्त किया तो उसके बाद यहाँ इन्हें ये पता लगा कि पोखरण में भैरव नामक एक व्यक्ति है जो क्रूर है और यहाँ पर जिसने आतंक जो है वो फैलाया हुआ है। तो इस भैरव नामक राक्षस का जो है ये अंत करते हैं और तो इसी वजह से रामदेव जी जो हैं इनको वीर लोक देवता भी कहा जाता है। रामदेव जी कवि थे, इन्होंने 24 वाणियां पुस्तक लिखी थी। रामदेवरा रुणेचा रामदेव जी का समाधि स्थल है, जो मैंने आपको बताया कि इन्होंने जीवित रहकर समाधि यहाँ ली थी और इसी वजह से यहाँ पर मेला जो है वो भरता है भाद्रपद शुक्ल द्वितीय से लेकर और एकादशी तक। राम सरोवर की पाल रुणेचा में समाधि ली। इनके अन्य मंदिर भी हैं, मसूरिया पहाड़ी जो कि जोधपुर के पश्चिम में है और सुरता खेड़ा जो चित्तौड़ में है और बिराटिया छोटा देवरा जो गुजरात में है। तो मैंने आपको ये स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि राजस्थान में ही नहीं बल्कि अन्य राज्यों में भी रामदेव जी की चर्चाएं जो है, इनके चमत्कारों के बारे में जो है वो हमें सुनने को मिलता है और इनकी जो है वो पूजा होती है। रामदेव जी के मेघवाल जाति के भक्त जो हैं वो क्या कहलाते हैं? रिखिया कहलाते हैं। एक बार ये देखिए कि रामदेव जी का वाहन जो है वो था लीला घोड़ा। ठीक है, यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक हुई है लेकिन आप लोग इसको समझिए, ये क्या है, लीला घोड़ा है इसका आंसर। नेक्स्ट जो पंचपीर हैं, लोक देवता हैं, वह हैं गोगा जी। तो देखिए गोगा जी जो हैं, जिनको हम सांपों के देवता के रूप में जानते हैं, तो इनके जो माता पिता थे वो गोरखनाथ जी के बहुत बड़े भक्त थे। तो इसी वजह से गोरखनाथ जी ने क्या किया था, इनकी सेवा से प्रसन्न होकर, इनके माता पिता की सेवा से प्रसन्न होकर इनको, इनकी माता को गूगल धूप जो है उससे बना हुआ एक सर्प दिया था, गूगल धूप से बना एक सर्प दिया और कहा कि इसे जो है वो दूध में घोलकर पी जाना। तो वो दूध में घोलकर उसे पी गई थी और कहते हैं कि उसी वजह से जो है उनके गर्भ से गोगा जी का जन्म जो है वह होता है। और कई कार्य जो है वो गोगा जी इस तरीके के करते हैं कि इन्हें बाद में सांपों के देवता के रूप में हम जानते हैं। हालांकि इनका जब विवाह जो है, इनका विवाह जब होता है किससे, केमल दे से जब विवाह होता है तो उससे पहले एक घटना होती है कि गोगा जी जो हैं वो सांप का रूप जो है वो धारण कर लेते हैं और फूलों के बीच में बैठ जाते हैं। तो जो केमल दे जो हैं जब वो फूल तोड़ने के लिए जाती हैं तो वहां जो गोगा जी सांप के रूप में बने हुए थे वो उनको डस लेते हैं। तो कुछ टाइम बाद जो है वो गोगा जी जो हैं खुद ही एक धागा जो है मंत्रों के द्वारा तैयार किया हुआ और केमल दे के बाँध देते हैं और जिससे ये ठीक हो जाती हैं और उसके बाद इनका विवाह हो जाता है। तो लोक देवताओं के चमत्कारों के बारे में ये बातें जो हैं वो पढ़ने को, सुनने को मिलती हैं। लेकिन हमारे एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से हमें जो है, जो याद रखना है वो क्या है कि इनका जन्म जो है वो भाद्रपद कृष्ण पक्ष नवमी को ग्यारहवीं सदी में इनका जन्म जो है वह भाद्रपद कृष्ण पक्ष की नवमी को होता है, चुरू के ददरेवा स्थान पर। इनके माता का नाम बाछल था और इनके पिता का नाम क्या था? जेवर था। ठीक है? इनकी पत्नी का नाम क्या था? केमल दे, जो कि मैंने आपको बताया अभी। महमूद गजनबी से युद्ध किया था इन्होंने, जिसमें गोगा जी को जाहर पीर कहा गया या साक्षात पीर कहा गया। तो याद रखिएगा कि महमूद गजनबी के साथ जो है किसका युद्ध हुआ था, किस पंच पीर का युद्ध हुआ था, तो वह है गोगा जी। और इसी वजह से इन्हें जाहर पीर कहा गया। सांपों के देवता के रूप में ये जाने जाते हैं। गोगा जी के जो थान है, जो मंदिर है, वो खेजड़ी वृक्ष के नीचे बना हुआ है, ठीक है? यानी पत्थर पर जो सांप बना हुआ है वहीं पर हम गोगा जी को पूजते हैं। तो याद रखना, खेजड़ी वृक्ष के नीचे जो है, जो थान होता है, वहाँ हम पूजते हैं गोगा जी को। गायों की रक्षा करते हुए ये शहीद हुए थे। तो गोगा जी का जो अपने मौसेरे भाई थे अर्जन और सुरजन, तो इनके साथ जो है इनका विवाद जो है वो चलता रहा था संपत्ति को लेकर। तो यहाँ पर जो अर्जन सुरजन होते हैं, उनके मौसेरे भाई वो क्या करते हैं, मुसलमानों की फौज लेकर आ जाते हैं और गोगा जी की गायों को घेर लेते हैं। तो इस वजह से दोनों में काफी युद्ध होता है, बहुत भीषण युद्ध होता है, जिसमें अर्जन सुरजन तो मारे जाते हैं और साथ में गोगा जी भी वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। ददरेवा की शीर्ष मेड़ी और समाधि स्थल गोगा मेड़ी को धुर मेड़ी भी कहते हैं। तो ये क्या है, ये इनका जन्म स्थल है शीर्ष मेड़ी, और इनका जो समाधि स्थल है वह है धुर मेड़ी। राजस्थान में किसान जो हैं वर्षा होने के बाद जब पहली बार हल जोतते हैं तो उससे पहले जो है, जैसे हम कोई भी कार्य करते हैं तो उससे पहले भगवान की क्या करते हैं, पूजा करते हैं, उनसे मन्नत मांगते हैं। तो इसी तरीके से किसान क्या करते हैं, वर्षा होने के बाद हल जोतने से पहले गोगा जी के नाम की राखी जो है वह बांधते हैं, जिसे गोगा राखड़ी कहते हैं। हल और हाली दोनों को बांधा जाता है। गोगा जी की सवारी है नीली घोड़ी, और हमने देखा रामदेव जी की जो सवारी है वह है लीला घोड़ा।
गोगा मेड़ी मकबरे नुमा बना है जिस पर बिस्मिल्लाह अंकित है। तो इनका जो मकबरा बना हुआ है उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है? बिस्मिल्लाह अंकित है। वर्तमान स्वरूप जो है वो महाराजा गंगा सिंह ने दिया था। तो देखिए इसी तरीके से जैसे कि मुसलमानों की जो दरगाह होती है उसी तरीके से गोगा मेड़ी मकबरा नुमा जो है वो बना हुआ है और इसके चारे कोने जो हैं वो ऊँची ऊँची दीवारें जो हैं वह खड़ी हैं। तो इसी तरीके से बना हुआ है जिस तरीके से जो मुसलमान होते हैं उनकी दरगाह बनी होती है, ठीक है। और इसका जो अब हम जो वर्तमान स्वरूप जो देख रहे हैं वो किसने करवाया? इसका जीर्णोद्धार महाराजा गंगा सिंह ने करवाया। सांचौर जो कि जालोर में यहाँ पर गोगा जी का मंदिर है जिसे गोगा जी की ओल्डी कहा जाता है, ठीक है। और इन्हें सांपों के देवता के रूप में हम पूजते हैं। तो गोगा जी जो हैं इनको भी देखिए हिंदू मुसलमान इनको पूजते हैं, ठीक है। और हिंदू जो हैं इन्हें नागराज जो हैं वह भी कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो है पंचपीर वो हैं पाबूजी। तो पाबूजी का जन्म जो है वह तेरहवीं शताब्दी में कोलूमंड फलौदी में होता है और यहीं पर ही कोलूमंड फलौदी में इनका पूजा स्थल है, ठीक है। कोल्लू फलौदी में इनका पूजा स्थल है जहाँ पर हर वर्ष जो है इनकी याद में मेला भी लगता है। इनके पिताजी का नाम था धांधल जी राठौड़ और इनकी माता का नाम था कमला दे। और इनका विवाह जो है होता है फूलम देव से, जो कि अमरकोट के सूरजमल सोढ़ा की पुत्री थी। तो इनकी घोड़ी का नाम क्या है? केसर कालमी। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ लिखा है बहनोई जींदराव खींची। तो इनके जो बहनोई था जींदराव खींची, उसके साथ जो है इनकी अनबन पहले ही हुई थी। तो इस जींदराव खींची ने क्या किया था कि जब इनका विवाह हो रहा था तो तीन फेरे जो है वो हो चुके थे। तो जैसे ही चौथा फेरा स्टार्ट होता है उससे पहले ही ये क्या करता है, जींदराव खींची जो कि कहाँ का था, नागौर का था। तो ये एक महिला होती है जो कि गायों को चराती थी, देवल चारणी। तो इस देवल चारणी की गायों को जो है ये घेर लेता है और उनको ले जाता है। तो ये सूचना जो है वो देवल चारणी जो है वो बताती है। तो तीन फेरे होने के बाद ही, चौथे फेरे से पहले ही ये क्या करते हैं, बाबूजी केसर कालमी घोड़ी जो है उस पर बैठते हैं और यहाँ से गायों को छुड़ाने के लिए चले जाते हैं। तो इनका जो है इनका युद्ध होता है, बाबूजी जो है और इनके जो साथी होते हैं वो वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। तो इसी वजह से इनकी वीरता, इनके त्याग और इनकी गायों के रक्षा हेतु बलिदान के कारण जो है लोग इन्हें लोक देवता के रूप में पूजते हैं।
ऊंटों के देवता के रूप में जाने जाते हैं। मारवाड़ में सबसे पहले ऊँट लाने का जो श्रेय है वो पाबू जी को जाता है, इसीलिए ऊंटों के देवता के रूप में ये जाने जाते हैं। और वहीं जब ऊँट जब बीमार हो जाता है तब भी इनकी पूजा होती है और ऊंटों के स्वस्थ होने पर भोपे और भोपियों के द्वारा जो है वो पाबू जी की फड़ गाई जाती है। और जो जनमानस हैं वो इन्हें, जो गाँव के लोग हैं वो इन्हें लक्ष्मण जी का अवतार मानते हैं। वहीं हमने श्री कृष्ण के अवतार के रूप में देखा था कि रामदेव जी को जाना जाता है और वहीं लक्ष्मण के अवतार के रूप में पाबू जी को जाना जाता है। पाबू जी के गीत, पाबू जी के पवाड़े माठ वाद के साथ नायक व रेबारी जाति द्वारा गाए जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि आप याद रखिएगा। कोलूमंड में इनका प्रमुख मंदिर है जहाँ पर चैत्र अमावस्या को मेला लगता है। पाबू जी की फड़ जो है वो नायक जाति के भोपों द्वारा और भोपियों द्वारा जो है वो गाई जाती है। रावण हत्ता वाद्य यंत्र ये लोग बजाते हैं और उसके द्वारा ही वाची जाती है। चांदा, डेमा, हरमल और सलजी सोलंकी पाबू जी के क्या हैं? रक्षक हैं। पाबू जी जो हैं देखिए इसके साथ साथ प्लेग रक्षक, हाड़ फाड़ वाले देवता के रूप में जाने जाते हैं, गायों के मुक्तिदाता के रूप में जाने जाते हैं और ऊंटों के देवता के रूप में तो जाने ही जाते हैं, क्योंकि मारवाड़ में सबसे पहले ऊँट ये लेकर आए थे और तभी से ऊंटों के देवता के रूप में इन्हें पूजा जाने लगा। पाबू जी थोरी और भील में भी लोकप्रिय हैं। आसिया मोरजी ने पाबू प्रकाश जो है वो पुस्तक लिखी थी पाबू जी के बारे में और इनका पूजा स्थल जो है कहाँ है? कोलू फलौदी में, जो कि मैंने आपको बताया था जहां इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो है पंचपीर वो है हड़बू जी। हड़बू जी का जन्म जो है वह नागौर में भुंडेल में होता है। तो हड़बू जी जो है वो राव जोधा के समकालीन माने जाते हैं, एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। और देखिए कि भुंडेल में इनका जन्म होता है और यहाँ जैसे इनके पिता जो है इनकी मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद जो है ये भुंडेल छोड़कर जो है हर भमजाल में आकर रहने लग जाते हैं और यहाँ रामदेव जी की प्रेरणा से अस्त्र शस्त्र त्याग कर और बालीनाथ जो थे उनको अपना गुरु बना लेते हैं और उनसे दीक्षा लेना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, राव जोधा के ये समकालीन माने जाते हैं और हड़बू जी ने राव जोधा को मंडोर विजय का आशीर्वाद दिया था। जोधा ने इसी वजह से बेंगटी गांव जो है इनको भेंट स्वरूप दिया था, जहां पर हड़बू जी का मुख्य पूजा स्थल है। तो जोधा जी की इन्होंने सहायता की थी, इस वजह से जोधा ने इन्हें बेंगटी गाँव जो है वो भेंट स्वरूप दिया था। कई बार एग्ज़ाम में ये पूछा गया है कि हड़बू जी को बेंगटी गाँव जहाँ पर इनका पूजा स्थल है, वह गाँव भेंट के रूप में किसने इन्हें दिया था? तो किसने दिया था? राव जोधा ने दिया था। हड़बू जी रामदेव जी के मौसेरे भाई थे और इन्हीं की वजह से जो है इन्होंने अस्त्र शस्त्र जो है वो त्याग किया और जो इनके गुरु थे बालीनाथ, उनसे इन्होंने दीक्षा ली। इनके पुजारी जो हैं वो सांखला राजपूत होते हैं। हड़बू जी शकुन शास्त्र के भी ज्ञाता थे। तो इनको जो है ज्ञान था शकुन शास्त्र का, वचन सिद्ध भी थे, चमत्कारी महापुरुषों के रूप में भी हम हड़बू जी को जानते हैं। जो श्रद्धालु होते हैं वो यहाँ पर इनके मंदिर में हड़बू जी की गाड़ी की पूजा करते हैं और इनका वाहन जो है और इनका जो वाहन है वह क्या है? शियार है, ठीक है। नेक्स्ट जो पंचपीर हैं वो हैं मेहा जी मांगलिया। मेहा जी मांगलिया राजस्थान के पंचपीरों में ही गिने जाते हैं और इनका जन्म जो है वह क्षत्रिय परिवार में हुआ था, लेकिन इनका पालन पोषण अपने ननिहाल में मांगलिया गोत्र में हुआ था और इसी वजह से ये मेहा जी मांगलिया नाम से प्रसिद्ध होते हैं। तो ये बताते हैं कि ये जो है बहुत ज़्यादा सीधे थे, इनके स्वाभिमानी स्वभाव के कारण ही इनके बहुत सारे शत्रु जो हैं वो हो गए थे और इसी शत्रुता के कारण ही अंत में ये वीर गति को प्राप्त होते हैं, जब जैसलमेर के राव राणक देव जो भाटी होता है इससे युद्ध करते हैं। तो लोगों की सेवा करना, सहायता करना, उनकी सुरक्षा करना, ये सारे कार्य जो है वो मेहा जी मांगलिया करते थे। इसी वजह से इनको हम पूजते हैं। इनका जन्म भाद्र कृष्ण अष्टमी को हुआ था और इसी दिन इनका मेला लगता है। तो इनका जन्म जो है वो एक क्षत्रिय परिवार में हुआ था और मैंने बताया कि इनका पालन पोषण जो है वो कहाँ हुआ था, मांगलिया गोत्र में हुआ था, इनके ननिहाल में। बापड़ी जोधपुर में इनका मंदिर है जहाँ पर भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को मेला लगता है। इनके पिता का नाम गोपाल राज सांखला था और इनका घोड़ा जिसका नाम किरण काबरा, याद रखना है किरण काबरा किसके घोड़े का नाम है? मेहाजी मांगलिया। राव चूड़ा के समकालीन माने जाते हैं कौन? मेहाजी मांगलिया, ठीक है। तो राव चूड़ा के समकालीन माने जाते हैं मेहाजी मांगलिया। और हमने वहीं पर देखा था कि महमूद गजनबी के जो समकालीन कौन से लोक देवता हैं, तो वो हैं गोगा जी। जैसलमेर के राव राणक देव भाटी से इनका युद्ध होता है और इसी युद्ध में ये वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। इनकी पूजा करने वाले भोपों की वंश वृद्धि नहीं होती है गोद लेकर ही ये पीढ़ी आगे बढ़ाते हैं। तो ये कुछ जो लाइनें हैं मेहा जी के बारे में वो आप याद रखेंगे। एक तो याद रखना है मंदिर जो है वो कहाँ है, बापड़ी जोधपुर में है। मेला जो है वो कब लगता है, भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को लगता है, कृष्ण अष्टमी को लगता है, ठीक है, ये भी याद रखना है। घोड़ा जो है वो किरण काबरा है, इनके समकालीन जो है वो राव चूड़ा, ठीक है। तो ये सभी लाइनें आप याद रखिएगा। तो चलिए हमने पंचपीर जो है उनके बारे में जान लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे तेजा जी के बारे में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.